नमस्कार दोस्तो एस्टो साइंस चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुम्ब राशी और करक राशी का संबंध कैसा रहता है उनका लव रिलेशन्शिप या लव मेरेज किस तरह का रहता है दोस्तो के लिए बहुत ही अच्छी बात रहती है लेकिन कुम्ब राशी के जातकों को इस बात का ध्यान अवश्य रखना है कि आपके विचार स्वतंत्र होते हैं जीवन को जीने के लिए हमेशा आप तयार रहते हैं यहीं करक राशी के जातकों में थोड़ी कमी आ जाती है जिसके कारण आप इनके साथ relation बनाने में हताश भी हो सकते हैं हाला कि कुमराशी के जातकों को relationship में आने से पहले बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा करकराशी के साथ लेकिन एक बार जब करकराशी के जातक आपके साथ संबंध बनाएंगे आपको फ्रेमी के रूप में स्विकार करेंगे तो ये आपको बेपना प्यार भी करेंगे उनकी दुनिया में बस आप ही आप रहेंगे और जीवन के हर एक छेतर में आपके अलावा इनके चिंतन में कोई नहीं रहेगा करकराशी के जातकों में ऐसी विचारधारा होने के कारण कुम्भ और करक का मिलन बहुत ही अच्छा देखा जाता है जोतिश शास्त्र के अनुसार कुम्भ राशी और करकराशी का संबंध बहुत अच्छा देखा जाता है करकराशी के जातकों के मीठी वानी के चलते, अच्छे वेवहार के चलते, कुम्राशी के जातक इनके और जल्दी आकरशित हो जाते हैं साथ ही करकराशी के जातक बहुत ही खुबसूरत भी होते हैं उनका यही आकर्शन कुम्राशी के जातकों के लिए उनके लोग प्रियता का कारण बन जाता है कुम्राशी के जातक इनके और इतने आकर्शित हो जाते हैं कि ये हर कदम पर उनके साथ समय बिताने के लिए सुचते रहते हैं कुम्राशी के जातकों को करक्राशी की दोस्ती बहुत ही पसंद आती है क्योंकि करक्राशी के जातक प्रेम संबंध में आने के बाद बहुत समझदारी से अपने जुरिदार की हर एक बात सुनते हैं जो इनके रिलेशन्शिप में बहुत ही मजबूती लाता है करकराशी के जातक क्योंकि थोड़े शर्मिले मिजाज के होते हैं तो ये अपने प्रेम का इजहार खुल कर नहीं करते हैं ऐसा नहीं है कि ये आप से प्रेम नहीं करते हैं हकीकत में ये लोग आपको दिल से चाहते हैं इनकी बातों से ऐसा बिल्कुल नहीं लगता है। हाला कि इनके जीवन में कई बार कुमराशी के खुले मिजाज के लिए और करकराशी के शर्मिले मिजाज के कारण इनके जीवन में मनमुताओ भी आ जाते हैं। लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है कि ये अपने जीवन में अच्छे जीवन साथी नहीं बन सकते हैं। इतिहास गवा है कि इनके रिष्टे बहुत ही अच्छे साबित होते हैं जीवन में आगे चल कर। जोतिस शास्त्र के अनुसार ऐसा नहीं है कि इन दोनों के रिष्टों में मुश्किले नहीं आती है। मुश्किले होने के बावजूत अगर ये अपने रिलेशन्शिप को धेरे पूर्वक आगे लेकर चले तो इनका संबंध बहुत ही अच्छा चल सकता है। इनके बीच लव रिलेशन्शिप में एक दूजे को हमेशा खुश रखने का प्रयतन ये अवश्य करते हैं। साथ ही हर वो बात मानते हैं एक दूसरे का जो इनके हित के लिए होती है। दोस्तो, Marriage Astrology के आधार पर कुमराशी और करकराशी के संबंध में दिक्कते तो दिखाई देती हैं। इनके विवाह के पच्छात ये हमेशा एक दूसरे को समझ लेते हैं और समझने का प्रयतन भी करते रहते हैं। जिसके कारण इनका रिलेशनशिप अच्छी तरह चलते हैं। दोस्तो, Love Life या Married Life गाड़ी की दो पईये की तरह होती है। यदि कुमराशी के जातक, करकराशी के जातक के साथ अपना पूरा जीवन आनंग पूरवक बिताना चाते हैं। तो इनके साथ compromise अवश्य करना पड़ेगा। अगर आप कुछ चीजों को धील दे और कुछ चीजों को समझदारी पूरवक नियोजित करें। तो आपका संबन्थ बहुत ही अच्छा जा सकता है। तो दोस्तो ये थी कुछ विशेश बाते कुम्बराशी और करकराशी के संबन्थ को लेकर इनका relationship बहुत ही अच्छा देखा जाता है। हालाकि थोड़ा compromise भी इनकी जीवन में अवश्य रहता है। आशा करता हूँ दोस्तो मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेर अवश्य करें। साथ ही अपनी राय कॉमेंट में अवश्य लिखें। धन्यवाद दोस्तो